हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल न्यू पैटन में नेक डिजाइन बनाने के लिए साड़े सत्रा इंच लंबा हमने एक कपड़ा लिया है जिसकी चौड़ाई आठ इंच है बीच में से हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और ये देखिए यहां से हमें साड़े साड़े साथ इंच की लंबाई नापकर तिक लगानी है अब हम इसे तिर्ची में लाइन अप करेंगे तो ये देखिए तिर्ची में हमें ऐसे लाइन अप करना है अब हम इस लाइन को कट कर लेंगे इस लाइन को कट करने के बाद अब हम इसकी सिलाई करेंगे तो सिलाई हमें यहां से करनी है यहां से धागे को कट करेंगे फिर यहां से सीधी सिलाई कर लेंगे धागे को कट करके कपड़े को फोल्ड करके हम सीधा करेंगे कपड़े को सीधा करने के बाद इसे परफेक्ट सेप में बैठाने के लिए हम इस्तरी कर लेंगे तो ये देखिए इस्तरी करने के बाद यहां किनारे की साइट से सीधी सिलाई चला लेनी है अब हम यहां पर लंबाई नापेंगे तो ये देखिए साड़े 3 इंच की लंबाई पे हमें टिक लगाना है अब हमें 3 इंच की लंबाई नापकर 7 डोरी की कटिंग कर लेनी है हमने 7 डोरी ली है 3 इंच की लंबाई नापकर कट कर लेनी है जहां पर हमने टिक लगाया है वहां से हमें डोरी को फोल्ड करके ऐसे लगाना है थोड़ी धोड़ी दूरी पे हम डोरी को ऐसे फोल्ड करकी लगाएंगे और इस लाइन को कम्प्लीट कर लेंगे अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीस हमारे चैनल को सस्क्राइब करके घंटे को बजा कर आल का उप्सन सलेक्ट करें किनारे की साइट से हम एस्ट्रा डोरी को कट कर लेंगे इस लाइन को कम्प्लीट करने के बाद अब हमें सूट का कपड़ा लेना है सूट के कपड़े में हमें 14 इंच की लंबाई नापकर टिक लगानी है तो ये देखे 14 इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे जहां पर हमने टिक लगाया है वहां तक हमें कपड़े को ऐसे कट कर लेना है ऐसे कट करने के बाद अब हम कपड़े को open करेंगे अब जो हमने डोरी वाली डिजाइन बनाई है उसे लेंगे यह देखिए इसे हमें यहां पर ऐसे लगाना है इसे अच्छे से पर्फेक्ट सेप में बैठाते हुए हम पीनप कर लेंगे यहाँ पर अब हम दूसरे साइड के सूट के कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे अब हमें इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है सीधी सिलाई चलाने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे कपड़े को हमें सीधा करना है और यहाँ से हमें पिन को निकाल लेना है यह देखिए यहाँ से हम पिन को निकाल लेंगे अब इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करके यहां उपर की साइट से एक बराबर में सीधी सिलाई चलाएंगे जिससे हमारा डिजाइन परफेक्ट सेप में बैठेगा अब हम धागे को कट कर लेंगे धागे को कट करने के बाद अब हम इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे तो ये देखिए फ्रेंड डिजाइन की इस पैटन को तयार करने के बाद अब हमें गले की कटिंग करनी है हमें एक बक्रम लेना है बक्रम को ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर पाच इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे फिर दो इंच आठ पॉइंट की चौडाई पे टिक लगाएंगे अब हमें स्केल की सहायता से इन दोनो टिक को लाइन अप करना है दोनों साइट से लाइन अप करने के बाद यहाँ पे हलका सा गोल सेप में ऐसे लाइन अप करेंगे इस लाइन के थोड़ी से दूरी पे एक और लाइन को ऐसे लाइन अप कर लेंगे जिस shape में हमने line up किया है बिल्कुल उसी shape में हमें इसकी cutting कर लेनी है तो ये देखिए फ्रेंड, goal shape में हमने गले की cutting की है किसे हम इस्तरी की सहायता से कपड़े पे चिपका देंगे कपड़े पे चिपकाने के बाद किनारे के साइट से हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इसके उपर सिलाई चला लेंगे यहां से हमें धागे को कट करना है धागे को कट करने के बाद अब हम सूट का कपड़ा लेंगे सूट के कपड़े में गले की डिजाइन को यहाँ पर लगाएंगे और इसे पीनप कर लेंगे जिस सेप में हमारा डिजाइन है बिलकुल उसी सेप में डिजाइन के ऊपर हम यहाँ से सिलाई चला लेंगे सिलाई चलाते समय गले के डिजाइन को परफेक्ट सेप में बैठाते रहें जिससे आपके डिजाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आईगी और आपका डिजाइन इजली तैयार होगा सिलाई के हलके से बगल में हमें ऐश्टरा कपड़े को कट कर लेना है ये देखिए हमने एश्ट्रा कपड़े को कट कर लिया है अब हम किनारे की साइट से हलका हलका कपड़े को कट करेंगे ध्यान रहे आपकी सिलाई नहीं कट होनी चाहिए अब हमें इसे फोल्ड करके सीधा करना है अब हम डिजाइन को इस्तरी कर लेंगे जिससे हमारा सेप में बैट जाएगा आगे की साइट से परफेक्ट फिनिशिंग आई है अब ये देखिए ये वाला जो हमारा डिजाइन का कपड़ा है इसे हम ऐसे फोल्ड करके सुई धागा की मदद से हम यहां पर चूनट बनाएंगे ये देखिए हमें यहां पर ऐसे चूनट बनान अच्छे से कपड़े में ज्वाइंट कर देना है सूट के कपड़े में हम चूनट को अच्छे से ज्वाइंट कर देंगे अब हम यहां से धागे को कट कर लेंगे धागे को कट करने के बाद प्रेंड अब हमें इस डिजाइन में मार्केट वाले बटन को लगाना है तो मार पुछे से लॉक कर लेंगे यहां से धागे को और एश्ट्रा कपड़े को कट करेंगे सुई धागा के मदद से बटन को यहां पर लगाना है और डोरी की डिजाइन में हमें मोती को लगा देना है तो यह देखिए फ्रेंड हमारा डिजाइन बनके कम्प्लीट हो गया है जब आप इस डिजाइन को पहनेंगे तो आपके डिजाइन का लुक कुछ इस तरीकी का आएगा जो कि बहुती सुन्दर लग रहा है आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताईएगा